हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। आज हम पढ़ेंगे Perkin Reaction. अब देखिए Perkin Reaction क्या होती है? Condensation reaction between aromatic aldehyde and aliphatic acid anhydride. तो यहाँ पर जो रिएक्टेंट है वो है एरोमेटिक एल्डिहाइड और acid anhydride, aliphatic acid anhydride है, having at least two alpha hydrogen. तो जो एनहाइड्राइड है उसके पास दो अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए। क्यों होने चाहिए ये आपको मैकेनिज्म पता चल जाएगा। In the presence of a base, base यहाँ पर क्या है? सोडियम एसिटेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। In the presence of a base, base की जगह आप डायरेक्ट लिख सकते हैं in the presence of sodium acetate is known as Perkin reaction. अब देखिए सोडियम एसिटेट से ही आप पहचान सकते हो कि रिएक्शन कौन सी है, Perkin Reaction है। एग्जाम में जब भी आपके क्वेश्चन आएगा तो Perkin Reaction आप किससे पहचान सकते हो? सोडियम एसिटेट से। रिएक्शन की अगर हम बात करें तो बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन करवा रखी है एसिटिक एनहाइड्राइड से। अब यहाँ पर देखिए ऐसा जरूरी नहीं है कि एसिटिक एनहाइड्राइड हो, कोई सा भी एनहाइड्राइड हो सकता है, क्योंकि होता क्या है कि जब हम रटते हैं कि भाई ये आपके रिएक्टेंट है और ये प्रोडक्ट है, सॉरी ये दोनों रिएक्टेंट और ये प्रोडक्ट है, सारी रिएक्शन ऐसी हो जरूरी नहीं है, ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है। वो आपके क्या कर सकता है, इसमें चेंज कर सकता है या इसमें चेंज कर सकता है, उसके हिसाब से प्रोडक्ट चेंज हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो रिएक्शन में रिएक्टेंट दे रखे है उसके हिसाब से प्रोडक्ट बनेगा। ये जब आप शीट सॉल्व करेंगे उसमें आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन करा रखी है एसिटिक एनहाइड्राइड से और प्रोडक्ट क्या बन रहा है, सिनेमिक एसिड। प्रोडक्ट क्या बन रहा है, सिनेमिक एसिड। अब ये मैं नाम आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई बार जब क्वेश्चन आएगा वहां पर वो स्ट्रक्चर नहीं देता, फॉर्मूला नहीं देता, नाम दे देगा केवल। तो यहाँ पर इसका नाम क्या है, सिनेमिक एसिड। ये आपको ध्यान रखना है। कई बार क्या होता है कि केवल नाम से क्वेश्चन आता है कि भाई ये रिएक्टेंट है, जैसे क्वेश्चन क्या देगा, बेंजल्डिहाइड ने रिएक्शन करी एसिटिक एनहाइड्राइड से in presence of sodium acetate, क्या बन गया, सिनेमिक एसिड। बताओ रिएक्शन का नाम क्या होगा। तो वो रिएक्शन ना देके केवल नाम देगा, तो वो आपको ध्यान रखना है। साथ में क्या बन गया, एसिटिक एसिड। ये तो हो गई रिएक्शन। अब मैकेनिज्म की अगर हम बात करें Perkin Reaction की, तो देखिए मैकेनिज्म में क्या है कि सोडियम एसिटेट को यहाँ पर लिखा हुआ बेस, तो मेन आपको पहचानना है सोडियम एसिटेट से। अब यहाँ पर सोडियम एसिटेट बेस का काम कर रहा है इसलिए बेस लिखा हुआ है। तो सोडियम एसिटेट जो है C H three C O minus किसका काम करेगा, बेस का। किसका काम करेगा, बेस का। और आपको अगर याद हो तो मैंने बता रखा है कि बेस और न्यूक्लियोफाइल में क्या अंतर है। बेस का काम क्या है, H plus लेना, और न्यूक्लियोफाइल क्या करता है, अटैक करता है सबस्ट्रेट पे। तो यहाँ पर ये बेस का काम कर रहा है, तो बेस क्या करेगा, एसिटिक एनहाइड्राइड से जो अल्फा पोजीशन है वहां से H ले लेगा। H लेगा मतलब बेस का काम कर रहा है। तो जब इसने H लिया तो इसने तो बना लिया C H three C O H. क्या बना लिया, C H three C O H. आप चाहो तो साइड में लिख सकते हो। क्या बना लिया इसने, C H three C O O H, ये इसने बना लिया और यहां से माइनस निकल गया। अब ये जो माइनस बना ये न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा। किसका काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल का। और किस पर अटैक करेगा, सबस्ट्रेट पे या जो रिएक्टेंट आपने ले रखा है बेंजल्डिहाइड। अब बेंजल्डिहाइड पे ये अटैक कर रहा है तो ये आपके न्यूक्लियोफिलिक एडिशन टाइप से स्टेप होगा, ये नेगेटिव अटैक करेगा यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन कहाँ चलेगा ऑक्सीजन पे, तो ये आपके स्टेप हो गया एक। अब होता क्या है, नॉर्मल जब आप एल्डिहाइड की रिएक्शन कराते हो या कार्बोनिल की रिएक्शन कराते हो तो पहले आपके अटैक होता है ऑक्सीजन पे माइनस आता है, उसके बाद दो पॉसिबिलिटी है, या तो उस माइनस पे कोई काउंटर पॉजिटिव आयन जुड़ जाए या फिर वो माइनस वापस से जब जाता है तो एक कोई ना कोई लिविंग ग्रुप निकल जाता है। तो यहाँ पर क्या है कि कोई काउंटर आयन शो कर नहीं रखा जो जुड़ जाए, और यहाँ पर क्या है कि कोई लिविंग ग्रुप भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर साइक्लिक अटैक की पॉसिबिलिटी है। तो एक बात आप ध्यान रखना कि अगर रिएक्शन में साइक्लिक रिएक्शन की पॉसिबिलिटी है या साइक्लाइजेशन की पॉसिबिलिटी है तो वो रिएक्शन की जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा होती है, दो रीजन से ज़्यादा होती है। एक तो स्टेरिकली अप्रोचेबल होता है, भाई एक तो एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल से रिएक्शन करे और एक मॉलिक्यूल अपने ही मॉलिक्यूल में रिएक्शन करे, तो सेम मॉलिक्यूल में रिएक्शन की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। दूसरी बात, स्टेरिकली अप्रोचेबल है और एनर्जेटिकली फेवरेबल है, कम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। तो यहाँ पर अगर साइक्लाइजेशन की पॉसिबिलिटी है तो वो आपकी पॉसिबिलिटी जो है उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, ये अटैक करेगा, ऑक्सीजन पे माइनस आ गया। अब ये जो माइनस है ये अटैक करेगा, ये न्यूक्लियोफाइल का काम कर रहा है और ये दो साइट है, यहाँ पर अटैक कर सकता है। अब कौन सी साइड पर अटैक करेगा ये डिपेंड करता है कि स्टेरिकली अप्रोचेबल है या नहीं। दूसरी बात, जो रिंग फॉर्म हो रही है उसका साइज क्या है। तो अब ये जो माइनस है, अगर आप इसका अटैक यहाँ करवाते, भाई दो कार्बोनिल साइट है यहाँ और यहाँ, यहाँ करवाते तो फोर मेंबर रिंग की पॉसिबिलिटी थी, तो यहाँ नहीं होगा, यहाँ पर अटैक होगा क्योंकि सिक्स मेंबर की पॉसिबिलिटी है। तो ये जो माइनस है यहाँ अटैक करेगा, ऑक्सीजन पे माइनस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपने देखा माइनस आ गया, अब ये माइनस वापस से आएगा और ये बॉन्ड टूट जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये वाला अगर आप बॉन्ड तोड़ोगे तो सेम टू सेम वापस से रिएक्टेंट की सिचुएशन में पहुंच जाओगे। तो इसने अटैक करा यहाँ पर, ऑक्सीजन पे माइनस आ गया, माइनस वापस आएगा तो ये बॉन्ड यहाँ से निकल जाएगा। तो एक तरह से क्या हुआ, ये ऑक्सीजन इस कार्बन से जुड़ा और ये ऑक्सीजन निकल गया। तो आपने क्या देखा, ये निकल गया। अब निकलने के बाद क्या होगा, C six H five C H और ये हो जाएगा सी एच टू का सी एच एच और सी ओ ओ माइनस, ये माइनस आपके नीचे लिख दिया मैंने, और ऊपर जो है वो है O C O C H three, तो ये हो गया O C O C H three, ठीक है। अब इसके बाद जब आप देखोगे तो यहाँ पर आपने लिखा था टू अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए। क्यों लिखा था, क्योंकि एक हाइड्रोजन आपने यहाँ से निकाला, अब दूसरा हाइड्रोजन आप वापस वहीं से निकालोगे। कहाँ से निकालोगे, जिस कार्बन अटैक करा कार्बन वाले कार्बन पर। तो देखो वो कार्बन ये वाला है, कौन सा वाला कार्बन है, ये वाला। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो हाइड्रोजन है, ये आपके जो हाइड्रोजन है ये यहाँ से H निकलेगा। कहाँ से H निकलेगा, यहाँ से। तो ये जब H निकलेगा तो ये आपके डबल बॉन्ड आ जाएगा और ऑक्सीजन पे क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। तो ये आपके हो गया C H three C O O minus, ये रहा, ठीक है, C H three C O minus हो गया और ये आपके H यहाँ से भी निकला है, तो C H three C O H हो गया ये, ठीक है। और यहाँ पर आपके आ गया डबल बॉन्ड, तो ये हो गया C six H C C H five C H double bond C H C O minus. अब क्योंकि बेसिक मीडियम है तो वह आप माइनस शो करोगे। फिर उसके बाद जब आप उसको न्यूट्रल करते हो या एसिडिक मीडियम में उसको एसिडिफाई करते हो तब जाके वो माइनस हटेगा और प्लस आ जाएगा। तो फाइनली क्या बन गया, सिनेमिक एसिड।
तो ये आपके ओवरऑल Perkin Reaction है। अब देखिए आप एक चीज़ ध्यान रखना, एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन जो है रिएक्शन मैकेनिज्म क्यों इंपॉर्टेंट है। आप सोचोगे कि भाई यहाँ पर ऑब्जेक्टिव एग्जाम है तो रिएक्शन मैकेनिज्म तो आपसे लिखवाएगा नहीं, लेकिन रिएक्शन मैकेनिज्म में जो स्टेप है उससे आपको आइडिया लगता है कि रिएक्शन कैसे प्रोसीड हो रही है और प्रोडक्ट कैसे बन रहा है। तो जैसे ही वो रिएक्टेंट में कुछ चेंज करेगा तो प्रोडक्ट में क्या चेंज आएगा ये उससे आपको आइडिया लग जाएगा। दूसरी बात यहाँ पर क्या होता है कि किसका रोल क्या है। अब जैसे यहाँ पर इसका रोल बेस का है, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है, ये सबस्ट्रेट है। अब यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि कंडीशन चेंज करने से क्या चेंज होगा। तो मैकेनिज्म में आप एक चीज़ और है, इंटरमीडिएट आप ध्यान रखना, क्योंकि इंटरमीडिएट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में पढ़ाए थे वो जो कॉमन रिएक्शन है वो पढ़ाए थे। फिर मैंने कहा था कि जो नेम रिएक्शन आपके स्पेशली मेंशन है सिलेबस में वो मैं यहाँ पर नहीं करवा रहा हूँ, क्योंकि जब मैं करवाऊंगा आपको वहाँ पर आपके आ जाएगा। तो जिस जिस रिएक्शन में जो जो इंटरमीडिएट बन रहा है वो आपको ध्यान रखना है। तो ये थी आपके Perkin Reaction.